How to fix hide apps not working problem in any Realme series. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। अगर आपके हाइड ऐप्स काम नहीं कर रहे हैं, ठीक है, तो उसको फिक्स करने का तरीका दोस्तों यहाँ पर आसान है। बस आप इस वीडियो को देखें, प्रोसेस को फॉलो कीजिए। मैं आपको यहाँ पर यह भी बताऊंगा कि कैसे आपको ऐप जो है वो हाइड करना है और इसका सॉल्यूशन क्या होगा वो भी आपको इस वीडियो पे पता चलेगा। वीडियो को देर ना करते हुए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके bell icon को क्लिक जरूर करें। यदि आप दोस्तों ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें यहाँ पर करना क्या है, प्रॉब्लम फिक्स्ड करने के लिए आप मोबाइल को एक बार रिस्टार्ट करें। रिस्टार्ट करने के बाद एक बार दोबारा से ऐप्स हाइड करने की कोशिश कीजिए, ठीक है। ऐप हाइड करने के लिए आपको नीचे की तरफ जाना है सेटिंग पर, और उसके बाद आपको मिलेगा प्राइवेसी का ऑप्शन। प्राइवेसी पर जाने के बाद, ठीक है, ऐप लॉक आपको ऑन करना है। जैसे आप ऐप लॉक पर जाओगे तो यहाँ पर दोस्तों आपको पासवर्ड वगैरह भर के ऐप लॉक क्रिएट कर लेना है। उसके बाद जो भी एप्लीकेशन को हाइड करना चाहोगे उसमें जाके ऐप लॉक को ऑन कीजिए। पहले ऐप लॉक ऑन कीजिए, उसके बाद हाइड फ्रॉम होम स्क्रीन कर दीजिए। उसके बाद ये जो ऐप है वो आपके होम स्क्रीन से हाइड हो जाएगा, ठीक है। तो बस ये है दोस्तों सेटिंग। तो ये करके देखिए, फर्स्ट स्टेप में री हाइड करके देखिए, अगर प्रॉब्लम फिक्स हो जाता है तो ठीक है, अगर प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो पाते तो दोस्तों जाइए सॉफ्टवेयर अपडेट पर। सॉफ्टवेयर अपडेट पर जाके आपको सॉफ्टवेयर अपडेट कर देना है, ठीक है, क्योंकि दोस्तों ये जो प्रॉब्लम है सॉफ्टवेयर अपडेट नहीं करने की वजह से आते हैं। तो जाके डायरेक्टली सॉफ्टवेयर को अपडेट करें, आपका प्रॉब्लम इशू फिक्स्ड हो जाएगा, ठीक है। तो आज की इस वीडियो पर दोस्तों बस इतना ही। इस तरीके से आप हाई हाई टेप प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching.